Good morning class. So guys देखो यहाँ पे गोल्डन क्वेश्चन का सीरीज नंबर नाइन आ चुका है मेरे दोस्त, ठीक है। इससे पहले गाइज ऑलरेडी मैंने एट पार्ट तक अपलोड कर दिया है, डेफिनेटली जाके आप लोग देखिएगा, काफ़ी गाइज हेल्पफुल सेशन रहते हैं। बता दूं गाइज यहाँ पे गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चंस होते हैं ना, आपके जो भी एग्जाम प्रीवियस ईयर में जो भी एग्जाम हुए हैं गाइज, टेन ईयर्स के प्रीवियस कॉन्सेप्ट को देख के गाइज क्वेश्चन को बनाया रहता है और गाइज सभी एग्जाम को सेटिस्फाइड करेंगे। डेफिनेटली गाइज आप लोग जरूर देखिएगा। और गाइज जाने अनजाने आप लोग अस्सी रूल्स एंड अस्सी कॉन्सेप्ट अपने कॉपी में नोट डाउन भी कर लिए हैं। आज गाइज अगर वीडियो देख लेंगे पूरा तो गाइज नाइन्टी कॉन्सेप्ट सोच लो गाइज, नाइन्टी कॉन्सेप्ट जो कि गाइज एकदम इंपॉर्टेंट वाला, कितना ज़बरदस्त सेशन आ रहा है। तो डेफिनेटली गाइज आप लोग भी देखें और दोस्तों को भी बोले शेयर मतलब देखने के लिए। तो आइए गाइज देखते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन जो कि क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन गाइज यहाँ पे है जयपर। You know guys कि हम लोग का पहला जो क्वेश्चन होता है वो वर्ड का होता है, वर्ड पावर, जिसके जरिए मैं पांच वर्ड क्लियर करता हूँ। देखो जयपर का मतलब होता है क्या, समीर बोले तो मधुर हवाएं जो चलती है ना, मंद मंद हवाएं, ठंडी ठंडी हवाएं जो चलती है उसको ही कहते हैं। तो वो कौन सा ऑप्शन है जो सेटिस्फाइड करता है इस चार ऑप्शन में। पहले बात करते हैं बून का। बून का मतलब क्या होता है, आशीर्वाद बोले तो blessing, B L E double S I N G बोले तो ब्लेसिंग, राइट। अच्छा वेरी, वेरी का मतलब क्या होता है ना कि सतर्क हो जाना, बोले तो क्या होना, अलर्ट हो जाना, A L E R T, alert हो जाना। तो गाइज यहाँ पे जयपर बोले तो माइल्ड हेयर, ठीक है, यही guys and mild hair, option number B is the absolutely right here, ठीक है। अच्छा अलर्ट तो मैंने यहाँ पे इसका सिनोनिम से लिख दिया था, तो यहाँ पे वेरी कर सकते हो, ठीक है। तो अलर्ट का मतलब एक और भी आप सिनोनिम चाहो तो लिख सकते हो, वॉचफुल, है ना, W A T C W A T C H F U L, watchful बोले तो सतर्क, राइट। तो होप करते हैं गाइज ये वर्ड जो आपको पसंद आया होगा। आइए गाइज सेकंड क्वेश्चन में बढ़ने से पहले एक मिनट के बाद बात कर लेते हैं आपके सामने, जो कि आपकी फ़ायदा और मेरे के मेरे भी फ़ायदा की बात है। देखो आप लोग किसी भी चीज़ का तैयारी कर रहे हो तो लाइक Air Force है, Navy, NDA, Coastguard, SSC GD, whatever guys, तो परीक्षा ऐप पे बेस्ट टेस्ट सीरीज चलाई चलाई जा रही है मात्र टू नाइन्टी नाइन में। बट गाइज हमारे कोड लगाते हो ELOVER50 तो फिफ्टी परसेंट का स्पेशल डिस्काउंट मिल जाएगा। गाइज कूपन कोड का लिंक जो है गाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, डेफिनेटली जाके आप लोग चेकआउट करिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, more than three hundred plus lakhs plus student इस चीज़ को इंस्टॉल करके और गाइज रेगुलर वे में अपना टेस्ट सीरीज लगाते हैं, तो डेफिनेटली जाइए और चेकआउट करिए। तो here the first question, the question is the business lobby wanted to take over, देखो अब over as the new chairman of their converted birds no error. Guys बता दूं कि बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है, that concept is कि वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ये कॉन्सेप्ट आप लिख लो। वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ कि वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव केस आता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस कर सकते हो, ठीक है, ओ से ऑब्जेक्टिव, सी से केस। तो जरा देखिएगा, the business right here no issue, lobby. अब सर यहाँ पे वांटेड क्या है sir, it's a verb, right, it's a वर्ब। तो सर यहाँ पे वर्ब है तो इसके आने वाला ये जो ही आया है ये तो सर हमें सब्जेक्टिव केस लग रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या कहता है कि वर्ब के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है, वर्ब प्लस ऑब्जेक्टिव केस। तो क्या होगा जरा बताना, डेफिनेटली यहाँ पे ही का क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। ही का मेरे दोस्त क्या होगा, हिम हो जाएगा, ठीक है। तो option number B gonna satisfied यार। देखिए कितना प्यारा सा कॉन्सेप्ट था, आसानी से समझ गए एक मिनट के अंदर अंदर, दस मिनट में दस क्वेश्चन कर लेंगे, डोंट वरी। ऑल विटनेसेस, देखिए ये बहुत ही गाइस प्यारा सा क्वेश्चन, मैं आपको एक प्लस पॉइंट बताता हूँ। मैं यहाँ पे चैप्टर वाइज क्वेश्चन को लेने, मैं वहाँ पे हेडिंग नहीं डालता हूँ बट चैप्टर वाइज क्वेश्चन लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि ये प्रोनाउन का क्वेश्चन है, अभी यहाँ पे कहता है कि all witnesses of yesterday's accident has been questioned separately by the police, no error. बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है गाइज, ये बता रहा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप ध्यान दें और ध्यान से इस पॉइंट को लिख ले कि ऑल का प्रयोग दो से अधिक में सबको, यानी सबके सबको दर्शाने के लिए होता है, दो में से दो से अधिक को, ठीक है। तो अब जरा बताते हैं, यहाँ पे लगाया और, और एवरीवन का ही बात पहले करेंगे, और ऑल का कॉन्सेप्ट सीख गए ना कि ऑल का प्रयोग दो में से अधिक में सबके सबको दर्शाने के लिए, और एवरीवन क्या कहता है, एवरीवन का प्रयोग दो से अधिक के बीच में तब होता है जब प्रत्येक को अलग अलग करके दर्शाना हो। तो जरा मेरे दोस्त बताइएगा, इस क्वेश्चन को देख के आपको कैसा लग रहा है कि all witnesses of yesterday's accident has been questioned, मतलब क्वेश्चन किया गया अलग अलग करके पुलिस के द्वारा। तो एवरीवन और ऑल का कॉन्सेप्ट क्या है कि ऑल का प्रयोग हम दो से अधिक के लिए जो करते हैं और एवरीवन का ही प्रयोग हम दो से अधिक के लिए करते हैं, लेकिन दोनों में अंतर है। अंतर क्या है कि ऑल का प्रयोग हम दो से अधिक में सबके सबको दर्शाने के लिए, यानी होल को दर्शाने के लिए करते हैं, जैसे कि all of us are Indian, हम सभी लोग भारतीय हैं, राइट। लेकिन एवरीवन क्या कहता है कि भाई दो से अधिक के बीच में तो होगा, लेकिन कब होगा, तब होते हैं जब प्रत्येक को अलग अलग करके दर्शाना हो। तो मेरे दोस्त प्रत्येक को अलग अलग करके दर्शाने की बात की जा रही है ना कि सेपरेटली दो भाई जितने सारे विटनेसेस मिले सबको अलग अलग पुलिसों के द्वारा क्वेश्चन किया गया यस्टरडेज एक्सीडेंट का। तो भाई अलग अलग है, सेपरेटली है, तो यहाँ पे ऑल गोना सेटिस्फाइड, राइट या रॉन्ग सर, हंड्रेड और टेन परसेंट रॉन्ग, तो क्या होगा एवरीवन। आई होप करता हूँ मेरे डियर कि आप लोग इस चीज़ को, कॉन्सेप्ट को आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर रहे होंगे। और तो option number A gonna satisfied here, ठीक है। प्लीज़ गाइड नोट डाउन करना, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन होते हैं, ठीक है। अच्छा इसे देखिए, अब जरा बताइएगा मुझे कुछ वर्ड्स डेफिनेटली आप लोग लिख लें।
जैसे कि एब्सेंट हो गया, प्रेजेंट हो गया, इंजॉय हो गया, ठीक है। एक सेकेंड मैं अपना पेन भी <laughs> निकाल लूँ यहाँ से, ठीक है। और एक्सर्ट हो गया, एवेल हो गया, एडॉप्ट हो गया, ये सब जितने के जितने, और एडेप्ट हो गया, वर्ड देख रहे हैं ना, इसके साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग किया जाता है। किस चीज़ का? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का। तो अभी जस्ट मैंने बताया एवेल वगैरह, ठीक है। तो अब मुझे बताइए यहाँ पे एवेल आ गया तो और यहाँ पे वॉलेंट्री है, तो इस इन दोनों के बीच में हमें रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग करना होगा। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन देमसेल्व्स यहाँ पे गुना सेटिस्फाइड यार। गाइस प्रोनाउन का कॉन्सेप्चुअली आप वीडियो देखना चाहते हैं जी बेसिक्स टू एडवांस, तो डेफिनेटली गाइस आप लोग मेरे प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, ऑलरेडी मैंने पढ़ा रखा हूँ, जाके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो होप करता हूँ आप इस चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। तो ऑप्शन नंबर सी गुना सेटिस्फाइड यार, go for the next one. Okay, the master did not didn't know. देखिए अब यहाँ पे द क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त है, प्लीज़ आप लोग अपने पेन और पेपर को निकाल के गेन बोल रहा हूँ, बैठ जाना, क्योंकि भाई साहब सारे के सारे इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन करवा रहा हूँ। देखो इतना ये प्यारा सा क्वेश्चन है ना, आप लोग भाई साहब कंफ्यूज हो जाओगे। अब यहाँ पे the master who did not know, भाई master who didn't know, sir who तो सही तो लग रहा है यार, क्या दिक्कत है, सजीव की बात आ रही है, सही तो है मेरे दोस्त। एक कॉन्सेप्ट लिखना बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है कि बीच का प्रयोग सजीव और निर्जीव दोनों के लिए होता है। बीच का प्रयोग सजीव निर्जीव के लिए तब करते हैं, याद रहें कि बीच का प्रयोग हम सजीव निर्जीव के लिए तब कर, करेंगे या फिर तब करते हैं जब प्रश्न के साथ साथ चयन भी दर्शाना हो। क्या कर दर्शाना हो? चॉइस की बात करनी हो। तो मैं ये क्वेश्चन पता है आपके Air Force के इसी साल में एग्जाम में पूछा था और मैं क्वेश्चन करवाया भी था कि भाई जब चॉइस की बात आए तो हु नहीं बल्कि बीच का प्रयोग करते हैं मेरे दोस्त, और डैट भी नहीं करते हैं। <clears throat> तो जरा बताना, the master did not know who of the servants broke his jug in his absence. तो चयन करने की बात आ रही है ना कि भाई मास्टर को पता ही नहीं है कि जो मेरे अब्सेंस में किस सर्वेंट ने भाई ग्लास को मतलब जग को ब्रोकन किया। तो यहाँ पे चयनित करने की बात आ रही है, चॉइस करने की बात आ रही है ना, इन द सेंस तो वही निकल रहा है ना मेरे दोस्त। तो यहाँ पे हु होगा क्या सर, यहाँ पे क्या होगा सर, यहाँ पे होगा विच। इवन या सजीव हो या निर्जीव इजेंट मैटर। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। तो ऑप्शन नंबर बी गुना सेटिस्फाइड यार, go for the next one मेरे दोस्त। आशा करता हूं कि आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा गाइज। अगर ऐसा है तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक करो, ठीक है, शेयर करो, दोस्तों को बताओ कि भाई ज़बरदस्त सेशन चलता है, और डेफिनेटली आप लोग भी आके चेकआउट कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन है the man and his dog. Okay देखिए अगेन बता रहा हूँ, ये भी ज़बरदस्त क्वेश्चन है अपने आप में। क्वेश्चन है हु कॉन्सेप्ट का और डैट कॉन्सेप्ट का। तो द क्वेश्चन पहले कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं, ठीक है। देखिए इनडेफिनिट प्रोनाउन <clears throat> यदि आवश्यकता पड़ी तो रिलेटिव प्रोनाउन का रूप में डैट का प्रयोग करेगा। जैसे कि क्वेश्चन है कि all that glitters is not gold, लेकिन लेकिन मेरे दोस्त एक और कॉन्सेप्ट लिखेगा कि यदि सजीव और निर्जीव, यदि सजीव और निर्जीव एक साथ आए और उन्हें रिलेटिव प्रोनाउन की आवश्यकता पड़े तो हु नहीं बल्कि डैट लगेगा। तो जरा बताना, द मैन और हिज डॉग, सर कहोगे तो यहाँ पे सजीव तो दोनों है, डॉग भी तो सजीव है। अरे मेरे दोस्त इंग्लिश में सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बींग्स यानी मानव ही सजीव होते हैं, बाकी सब के सब निर्जीव होते हैं। तो सर कुत्ता, बिल्ली, गधा, बकरी, भैंस, पेड़ पौधे जितने सारे देखते हो सबके सब निर्जीव हो, मतलब नॉन लिविंग थिंग होते हैं, निर्जीव होते हैं इन इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश में मेरे दोस्त। बाकी सब में होते हैं सजीव, लेकिन इंग्लिश के अकॉर्डिंग, इंग्लिश के दृष्टिकोण से guys only for human beings is क्या है गाइज, सजीव है, ओनली फॉर ह्यूमन बींग्स, बाकी सब के सब गाइज मेरे दोस्त निर्जीव है, राइट। तो अब जरा बताइए, the man his dog, sir एक तो सजीव है एक निर्जीव है, दोनों क्या आया एक साथ आए तो उन्हें रिलेटिव प्रोनाउन की आवश्यकता आ रही है, तो सर हु लगेगा क्या? नहीं, वहां पे डैट लगेगा, डैट लगेगा। Option number B gonna satisfied here. बता दूं मेरे दोस्त कि प्रोनाउन इतने इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके हैं कि इससे बहुत सारे क्वेश्चन फंसते हैं आपके एग्जाम में, तो प्लीज़ पार्ट्स ऑफ स्पीच का ये एक बहुत ही अहम हिस्सा है और पार्ट्स ऑफ स्पीच पर जिसका कमांड आ गया डेफिनेटली अच्छा स्कोरिंग रहेगा। The passage was so difficult which I could not compare it in the first reading, no no error, ठीक है। देखो अब यहाँ पे <clears throat> क्वेश्चन क्या है कि जब कॉन्सेप्ट लिखना मेरे दोस्त कि जब सो का प्रयोग कार्य के लक्ष्यों को दर्शाने के लिए होता है तो इसके साथ डैट लगता है। क्या बोला कि जब सो का प्रयोग कार्य के लक्ष्यों को दर्शाने के लिए, तो the the passage was so difficult, कार्य के लक्ष्य को कहीं ना कहीं यहाँ पे दर्शाया जा रहा है, तो यहाँ पे क्या कहता है दर्शाना मतलब दर्शाया जाए तो इसके साथ डैट लगता है। <clears throat> तो जरा बताना the passage was so difficult के बाद यहाँ पे डैट लगाओ ना, दिक्कत क्या आ गई। और यहाँ पे जो बीच किया है इसे हटा दो, सिंपल सी बात है। सो डिफिकल्ट बीच नहीं बल्कि डैट होगा। उम्मीद है कॉन्सेप्ट समझ आया गया होगा। तो option number B gonna satisfied here, go for the next one. वो कुछ क्वेश्चन बच गए हैं, देख लेते हैं इसे भी जल्दी जल्दी। द क्लर्क वोमेन, <clears throat> देखिए अब यहाँ पे बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन मेरे दोस्त आ गए हैं आपके सामने, डेफिनेटली बनाने का आप लोग ट्राई करिएगा। कॉन्सेप्ट लिखिए कि हु का प्रयोग रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में तब करते हैं जब बात मानव की हो और वह वाक्य का सब्जेक्ट हो। तो द क्लर्क, अब द क्लर्क क्या है, भाई क्लर्क क्या डेफिनेटली सजीव है, मानव है ना भाई, कोई ना कोई तो। और यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है। और यहाँ पे किसका बोला कि हु का प्रयोग रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में तब करते हैं जब यह बात मानव की हो। भैया मानव की हो रही है तो रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में हुम करेंगे क्या नहीं, हु लगा दो, सिंपल सी बात। ऑप्शन नंबर ए सेटिस्फाइड क्या। Go for the next one. This is the man who advice is very difficult to follow for anyone, right. देखिए अब यहाँ पे क्वेश्चन लिखिए कि हुज का प्रयोग रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में मानव के बदले तब करते हैं जब उनके अधिकार दर्शाना हो। तो this is the man who नहीं हुज एडवाइस, अधिकार के, अरे उसी का अधिकार, उसी का एडवाइस ना, तो अधिकार उसी का दर्शा रहा है ना, तो हु लगेगा क्या भाई, हुम लगा दो ना, सिंपल सी बात है। Sorry whose not a whom, W H O S E whose, ठीक है। Option number B gonna satisfied यार। आज का शायद ये आखिरी क्वेश्चन होगा, यस। तो लो गाइज ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, it's your S W question, definitely आप लोग करिएगा। थोड़ा सा ये एक्सप्लेनेशन मतलब दो तीन क्वेश्चन में ज़्यादा कर दिए, इसलिए थोड़ा सा वीडियो का पॉइंट जो है लेंथ बड़ा हो गया। कोई ना guys, thanks for watching this video. Hope करते हैं गाइज आप लोग चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। अगर गाइज सेशन अच्छा लगता है तो please do like share and subscribe guys, ठीक है। और please guys also download Pariksha app, link description box में गिवन है। आप मेरा ELOVER50 लगाना कोड डेफिनेटली लगाइएगा, आपको भी 50% का डिस्काउंट मिलेगा, <clears throat> थोड़ा बहुत आप भी कमाइएगा, अच्छा ठीक है, थोड़ा बहुत मैं भी कमाऊंगा, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादा चाहो तो मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, इसका लिंक है गिवन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हेलो अंडरस्कोर यूनिक। चलो गाइज मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।